इसी खबर आ रही है कि ईडी में अर्वंद केजरिवाल जी को अर्यस्ट कर लिया है ये बिलकुल साफ था जितनी भारी संख्या में पुलीस आई थी जितनी भारी संख्या में पैरा मिलिटरी फोर्से यहां पे स्टेशन थे कि आज E.D. अर्विंद केजरिवाल जी को अरेस्ट करने के लिए आ रही है अर्विंद केजरिवाल का अरेस्ट भारतिय जंता पाटी की और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की एक राजनेतिक साज़िश है प्रधान मंतरी नरेंद्र मौदी जी को अगर किसी एक नेता से डर लगता है तो वो नेता अर्विंद के जरीवाल है दो साल में जब से इस केस का इन्वेस्टिगेशन चल रहा है दो साल में एक रुपे की भी रिकावरी ना एडी ना सीबी आई कर पाई है पांक सौ से जादा अफसर इस केस में लगे हुए थे हजार से जादा रेड्स हुए आम आदनी पार्टी के नेताओं के घर, मंतरियों के घर, उनके आफिसेज में हर जगा रेड्स हुई लेकिन उसके बावजूद एक रुपेया आज तक नहीं मिला है तो आज लोकसभा का झुनाव अनौन्स होने के बाद अर्विन केजरिवाल का अरेस्ट एक राजनातिक साज़िष है लेकिन मैं प्रधान मंतरी नरेंद्रमोधी को कहना चाहती हूँ आर्विन केजरिवाल फिर एक इन्सान नहीं है अर्विंद केजरीवाल एक विचार है अगर आपको लगता है कि एक अर्विंद केजरीवाल को गिरफ्तार करके आप इस विचार को खतम कर सकते हो तो आपको गलत लगता है अर्विंद केजरीवाल जी दिल्ली के मुख्यमंतरी थे दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री रहेंगे हमने शुरू से स्पष्ट किया है कि अगर जरूरत पड़ेगी तो अर्विंद केजरिवाल जी जेल से सरकार चलाएंगे कोई भी ऐसा कानून नहीं है जो उन्हें जेल से सरकार चलाने से प्रोहिबिट कता है उनका कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है उनका कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है वो ही दिल्ली के मुख्यमंतरी रहेंगे ये लडाई चलती रहेंगे अर्विंद केजरिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री है और दिल्ली के मुख्यमंत्री रहेंगे ये बिल्कुल साफ है और ये बिल्कुल सपष्ट है इसे कोई दो राय नहीं है हम बिल्कुल Supreme Court हमने केस फाइल कर दिया है अर्विंज केजड़ी वाल के अरेस्ट को कोष करने का केस Supreme Court में फाइल कर दिया है अभी उसकी urgent mentioning के लिए हमारे वकील Supreme Court जा रहे है हम यह demand करेंगे कि आज गात को ही इस केस की सुनवाई हो